मैं बुचराच से बोल रही हूँ, ओजाजी महाराज ने मेरा काम बहुत अच्छे से कर दिया है, उनकी वज़े से मेरा काम सक्सेस हो गया है, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, थैंक यू सो मच ओजाजी महाराज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया वसीकरन स्पेस्ट लिज्ट भक्तिकोच यूटूब चैनल में आप सभी का देल से स्वागत है आज मैं आप सभी को बहुत प्रचंड बहुत खतरनाक वसीकरन बताने जा रहा हूँ इस वसीकरन को करके बहुतों ने अपना खोया प्यार पाया है यदि आपका प्यार आपसे रूठ गया हो आपसे बात नहीं कर रहा हो आपके पार्टनर के साथ आपका अनुबन हो रही हो आपके पार्टनर के साथ आपकी लड़ाई जगड़ा हो रही हो यह वशीकरन पल भर में असर दिखाता है और मैं आपको बता दूं कि इस वशीकरन का कोई काट नहीं है इस वशीकरन का कोई तोड नहीं है तो आप जिसके उपर करें सोच समझ कर करें क्यूंकि इस वशीकरन को एक बार करने मात्र से ही सामने वाला आपके वश में हो जाएग यह वशी करन को आप अपने प्यार के उपर में, अपने खोय प्यार के उपर में, अपने बिच्ड़े प्यार के उपर में, किसी के भी उपर में कर सकते हैं पती पतनी के बीच में लड़ाई जगडा मदभेत हो रही हो तो उसके उपर में भी आप करके अपनी पतनी को या पती को अपने मुठी में कर सकते हैं अगर पुराना से पुराना कोई खोया प्यार हो बिछडा प्यार हो तो उसे भी आप अपने वश में कर सकते हैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक और सेर अवश्य करें यदि आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नहीं हैं तो वसी करनी स्पेशलिस भक्तिकवाच यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबा कर नोटिफिकेशन को ओल करें ताकि हमारे तरफ से आने वाले सभी वीडियो आपके पास महुचती रहे और आप इसका पूरा लाब उठा सकें तो चलिए अब बिना समय गवाएं जान लेते हैं सबसे प्रचंट एवम खतरनाक वसी करने के विदी मित्रो इस वसी करन को आप सिर्फ सनीवार को रात में कर सकते हैं साफ होकर साफ कपड़े पाहन कर एकांध कमरे में या खाली जगा बैठ जाएं जहां आपको कोई रोके नहीं टोके नहीं सनीवार साम 6 से राद 12 के बिच एकांध कमरे में या खाली जगा बैठे एक आसन बिचा कर आराम से बैठ जाएं और आप जिसे अपने वश में करना चाहते हैं उसे मन से याद करें उसका फोटो देखें और अपने दाए हाथ में 5 लोंग कहीं से टूटा न हो उपर में फलफूल होना चाहिए पुरुस कोई स्थि करना को करती हैं और जिसे अपने वश में चाहते हैं वे उसए याद करके मेरा यह महा प्रशेंड घटरनाक वशिकरणन प्रका उंत्र का नोट करें ये मंत्र बहुत सक्तिसाली है बहुत खतरनाक मंत्र है इससे बहुत तेजी से असर होता है मंत्र है मंत्र में एक बार फिर से बताऊंगा किरिपया नोट करें इस महा सक्तिसाली प्रचंड मोहिनी वशी करन मंत्र में जहां अमुक सब्द है वहाँ पर आप जिसे अपने वश में करना चाहते हैं उसका नाम ले और 108 बार मंत्र पढ़ने के बाद लौंग के उपर 5 बार हलकी सी फुक मारे और दूसरे दिन इस लौंग को कपूर से जला दे बस समझ लेजे आपका काम हो गया उसी पल से आप जिसके नाम से वशी करन को किये हैं वो आपके वश में होगी, आपके मुट्टी में होगी, आपके काबू में होगी, आपसे मिलना चाहेगी, आपसे बात करना चाहेगी, आपको देखना चाहेगी, आपका गुलाम हो जाएगी, आप जो बूलिएगा वो करने को तयार होगी, यदि कोई इस तरीक किसी लड़के बिल्कुल भी ना करें, वरना इसका परणाम उल्टा हो जाएगा, सच्चे मन से सच्चे प्यार को पाने के लिए ही इस क्रिया को करें, यदि आपके जीवन में कोई भी समस्या, कोई भी परिशानी, कोई भी तकलीफ हो, तो नी संकोच होकर आप हमारे वाटसाप पर अपनी स सारी परिशानी हमें बताएं, आपकी सारी परिशानी सारी समस्ये हमारे यहां 100% गुप्त रखी जाएगी, और हमारे तरफ से आपको पूरी मदद, पूरी सहायता की जाएगी, तो जो भी समस्ये हैं, आप हमें बेफिकर हो करके बताएं, और हमारे तरफ से सहायता पाएं, अब हमें इजाज़त दीजिए तब तक आप सभी खुश रहें अच्छे से रहें प्रेम से रहें यही हमारी कामना है जै स्री माकाल जै माता के मित्रो